namaskar dosto, आज का वीडियो बहुत सुखद खबर के साथ मैं स्टार्ट करूंगा। आज प्याज और लहसुन के भाव में बहुत ज़्यादा तेज़ी हमें देखने को मिली। कई महीनों के बाद आज प्याज इतने अच्छे भाव पर शुजालपुर मंडी में हमें देखने को मिला। दोस्तों, विस्तार पूर्वक सभी जानकारी सही तरीके से आप लोगों को दूंगा। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको एक सेकेंड रुक के दबा लीजिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, तभी हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे आज के। मुझे उम्मीद है दोस्तों अभी तक आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो जान लेते हैं जो तेज भाव आज बिके शुजालपुर मंडी में लहसुन प्याज के। तो सबसे पहले हम लहसुन की बात करते हैं दोस्तों। तो आज ऊपर में लहसुन सत्तावन सौ रुपये तक शुजालपुर मंडी में देखा गया। अगर हम क्वालिटी अनुसार भाव देखते हैं तो छोटी क्वालिटी का लहसुन पंद्रह सौ रुपये से लेकर तैंतीस सौ रुपये तक, वहीं मीडियम क्वालिटी का लहसुन तैंतीस सौ रुपये से लेकर चौवालीस सौ रुपये तक और अच्छी क्वालिटी का लहसुन चौवालीस सौ रुपये से लेकर सत्तावन सौ रुपये तक हमें शुजालपुर मंडी में आज देखने को मिला। दोस्तों बढ़ते हैं प्याज के भाव की ओर। प्याज का भाव दोस्तों एक बार फिर बोल रहा हूँ, कई महीनों के बाद इतना भाव आया है, क्योंकि अभी तक जो प्याज बिक रहा था आप सभी को पता है, जैसे अट्ठारह सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रहा था, फिर चौदह सौ गया, फिर अट्ठारह सौ उन्नीस सौ हुआ। आज प्याज छब्बीस सौ रुपये तक हमें शुजालपुर मंडी में देखने को मिला है। दोस्तों अगर हम प्याज के भाव की देखें दोस्तों, दो से तीन दो रुपये के करीब आज सुधार देखने को मिला कल के मुकाबले। अधिकतम भाव आज छब्बीस सौ रुपये तक देखने को मिले। जैसा कि मैंने बताया, आप सभी को पता होगा कि छब्बीस सौ रुपये अभी तक कई महीनों से प्याज के भाव में देखने को नहीं मिले। तो दोस्तों अगर हम क्वालिटी अनुसार भी देखते हैं तो छोटी क्वालिटी का प्याज सात सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक, वहीं मीडियम क्वालिटी का प्याज बारह सौ रुपये से लेकर अट्ठारह सौ रुपये तक और अच्छी क्वालिटी का प्याज अट्ठारह सौ रुपये से लेकर छब्बीस सौ रुपये तक हमें देखने को मिला है दोस्तों। वहीं अधिकतर प्याज अट्ठारह सौ रुपये से लेकर बाईस सौ रुपये के बीच में देखने को मिला है दोस्तों। तो दोस्तों कैसे लगे आज के भाव, आप वीडियो में कमेंट करके अवश्य बताइएगा आप, और क्या लग रहा है दोस्तों। जैसा कि मैंने अपने विचार बताए थे, मुझे लग रहा था कि दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये तक ही इस साल भाव रहने की उम्मीद है, पर मेरे विचार गलत साबित हुए। बहुत अच्छी बात है दोस्तों, और भी गलत साबित हो और ऊपर तक जाए प्याज का भाव। पर आपको क्या लगता है दोस्तों, कहाँ तक आप जा सकते हैं प्याज के भाव, कमेंट करके अवश्य बताइएगा। धन्यवाद।